हेलो फ्रेंड्स, मैं Devendra Arya और आज हम बात करने वाले हैं class 11th की इंग्लिश hornbill. ठीक है, hornbill में a photograph जो हमारी पोएम है उस Photograph ke question answer हम करने वाले हैं। ठीक, आपको पिछले वीडियो में मैंने ये जो पोएम है इसको अच्छे से समझाया है। यदि आप इस पोएम को और अच्छे समझना चाहते हैं तो पिछला वीडियो जरूर देखिएगा, और यदि इंग्लिश को अच्छे से समझना चाहते हैं 11th 12th की तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसके थ्रू आपको पूरी इंग्लिश कवर करवाई जाएगी स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, तो आप यदि इंग्लिश के जितने भी लेसन हैं उनको यदि हिंदी में देखना चाहते हैं, हिंदी एक्सप्लेनेशन देखना चाहते हैं, तो आप डेफिनेटली मेरे चैनल के माध्यम से सारी चीज़ें कवर कर सकते हैं। तो आपको पता है शर्ली टोल्सन ने ये पोएम लिखी है Photograph, और इसमें उन्होंने अपने माँ के प्रति उनके अनन्य प्रेम को दर्शाया है। माँ के बचपन को मिस करती है, माँ की हंसी को मिस करती है, है ना। माँ के बचपन को कैसे मिस कर सकती है, क्योंकि वो तो बहुत छोटी थी, लेकिन Photograph के माध्यम से वो माँ के बचपन को भी देखती है, माँ की हंसी को भी देखती है, इसीलिए इस पोएम का नाम शर्ली टोल्सन ने Photograph रखा है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं इसके क्वेश्चन एंड आंसर्स। तो सबसे पहला क्वेश्चन है, what does the word cardboard denote in the poem, why has this word been used. इस पोएम में कार्डबोर्ड शब्द का यूज क्यों किया गया है, ठीक है, और ये क्या दर्शाता है, तो इसका आंसर आएगा the word cardboard denote the photograph pasted on a hard thick paper. जब किसी बड़े मोटे पेपर के ऊपर, जैसे गत्ता रहता है ना, उस पेपर के ऊपर जब कोई Photograph चिपका दिया जाता है तो उसे कार्डबोर्ड कहा जाता है। This word has been used to refer to a practice in the past when photographs were pasted on cardboard and framed with glass front to preserve them. इस प्रकार के चीज़ों का यूज़ कब किया जाता था, जब पास्ट के समय में, पहले के ज़माने में एक Photograph को एक गत्ते के ऊपर चिपकाया जाता था और उसकी एक फ्रेम बनाई जाती थी, सामने कांच से जड़ा जाता था उसको, इसलिए उसे कार्डबोर्ड कहा जाता था। आजकल क्या होता है, लैपटॉप, मोबाइल वगैरह में, एल्बम वगैरह में Photographs रहते हैं, इसलिए हम उन्हें पिक्चर कहते हैं, लेकिन पहले के समय पे पिक्चर्स को कार्डबोर्ड कहा जाता था और इसीलिए कहा जाता था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है आपका, what has the camera captured. कैमरे ने क्या कैप्चर्ड किया था, कैमरे ने किसकी तस्वीर ली थी, तो आंसर आता है इसका, the camera has captured the three girls, the poet's mother and her two cousins. तीन महिलाएं थी, तीन लड़कियां थी उस Photograph में, कैमरे से जो पिक्चर ली गई थी उसमें एक तो जो अपनी लेखिका है उनकी मम्मी थी और एक बेटी और डॉली थी जो उनकी माँ की कजिन्स थी। In their swimming dresses with the poet's mother in the middle and two cousins on either side holding her hands and walking feet in sea water. और दोनों लड़कियों ने उनकी माँ के हाथ पकड़े हुए थे और जो तीनों लड़कियां थी वो जो है समुद्र के किनारे चहलकदमी कर रही थी, पैडलिंग कर रही थी, है ना, और समुद्र के पानी, उथले हुए पानी में चल रही थी। तो इस प्रकार से कैमरे ने वो तस्वीर को कैप्चर किया था। ठीक है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब आता है नंबर थर्ड क्वेश्चन का, What has not change over the years, does this suggest something to you? कई सालों से कौन सी चीज़ नहीं बदली थी और ये चीज़ आपको क्या सजेस्ट करती है? तो हमने पढ़ा था पोएम के अंदर कि जो समुद्र होता है वो लाखों सालों तक ऐसा का ऐसा रहता है, बहुत कम बदलता है, सिर्फ इंसान के चेहरे और पाँव बदलते जाते हैं, है ना। तो the sea has not change over the years, समुद्र कई सालों से नहीं बदला था। Its waves are as fresh, shining and tireless as they were years ago. उसकी लहरें आज भी उतनी ही फ्रेश, उतनी ही चमकदार और उतनी ही, अ, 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 जो है अथक थी, यानी जो कभी नहीं थक रही जितने कई सालों पहले थी। The changelessness of sea reminds us of the change in human face with advancing age. और ये समुद्र की चेंजलेसनेस है वो हमको बताती है, हमको याद दिलाती है कि इंसान हमेशा बदलता रहता है, समुद्र नहीं बदलता है। ठीक है, क्वेश्चन फोर आता है, the poet's mother laughed at the snapshot, what did this laugh indicate? Poet की माँ उस स्नैपशॉट, उस पिक्चर के ऊपर हंसी थी, तो उसकी हंसी क्या इंडिकेट करती है? तो जब वहाँ अपनी बहनों को, है ना, तो the laugh indicate her joy and at remembering an incident connected with her past life. ये जो लाफ थी, ये जो हंसी थी, ये इंडिकेट करती है, दर्शाती है कि जब वहाँ अपने पास्ट को याद करती है तो कितनी खुश होती थी। When she was quite young, जब वो बहुत छोटी थी, and free from the tension and worries of life, और जब वह जीवन की टेंशन और वरीज से, परेशानियों से, चिंताओं से मुक्त भी थी, इसलिए वो हंसती थी कि मेरा बचपन कितना अच्छा था। क्वेश्चन फाइव आता है, देख लेते हैं question five. What is the meaning of the line both ray with the laboured ease of loss? Very important question. इस लाइन का क्या अर्थ होता है? तो इस लाइन को मैंने पोइम में अच्छे समझाया, अभी यहाँ पर समझा रहा हूँ कि लेखिका का बचपन, ठीक है, और सॉरी लेखिका की माँ का बचपन और लेखिका का जो इस समय की जो अवस्था है, दोनों चीज़ें ही बहुत प्रीसियस है उनके लिए, लेकिन उन दोनों ने, माँ बेटी ने दोनों ने अपनी प्रीसियस चीज़ को खो दिया, इसलिए दोनों ही बहुत चिंतित है। ये चीज़ इस लाइन से निकल कर आती है। तो आंसर देखते हैं कि the sea holiday and the laughter of the poet's mother are incident of the past. समुद्र की छुट्टियाँ और, अ, जो लेखिका है, जो कवयित्री है, उनकी माँ की हंसी, ये पास्ट के इंसिडेंट है, पास्ट की घटना है। There is a sense of loss associated with them, और ये दोनों ही चीज़ें खो चुकी है। बोथ आर एम्यूजिंग या डिसपॉइंटिंग, दोनों ही बहुत ही एम्यूजिंग थी, यानी कि मनोरंजक, बहुत, अ, खुशी देने वाली थी और साथ में डिसपॉइंटिंग भी करती, निराश भी करती है। As the state of feeling comfortable और रिलैक्स्ड इन अननेचुरल और फोर्स्ड वन, क्योंकि जब उनके अंदर फीलिंग आती है कि वो कितना आराम का समय, कितना रिलैक्स का समय था, और अननेचुरल और फोर्स्ड वन, और अप्राकृतिक तरीके से वो चीज़ उनके हाथों से छूट चुकी है। This sense of loss is quite painful to bear, और ये जो खोने का जो सेंस है ये उनके लिए बहुत ही पेनफुल, बहुत ही दर्दनाक है। यानी लेखिका कि जो माँ है वो अपने बचपन को खो चुकी है और लेखिका अपनी माँ की हंसी को खो चुकी है और दोनों ही जो है उनके हाथों से जा चुकी हैं, जबकि उन्होंने बहुत मेहनत से प्राप्त की थी और बहुत आसानी से वो चीज़ जा चुकी है, इसलिए इस लाइन का ये अर्थ निकल कर आता है। क्वेश्चन सिक्स है, what does the circumstance refers to. Circumstances क्या रिफर्स करते हैं ना, परिस्थिति। अब जो परिस्थिति बन गई, कौन सी परिस्थिति, तो परिस्थिति ये थी, this circumstance refers to the death of the poet's mother, यानी जो परिस्थिति है वो किससे बिलोंग करती है, लेखिका की माँ की मृत्यु से बिलोंग करती है। ठीक है, क्वेश्चन सेवन है, लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। The three stanza depict three different face, what are they. तीन स्टेंजा में तीन चीज़ों को बताया गया है, कौन कौन से स्टेंजा में किस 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 चीज़ को बताया गया है, तो फ-, देखते हैं इसका आंसर। फर्स्ट स्टेंजा में क्या है, तो पहला स्टेंजा है the girlhood of the poet's mother, यानी कि बचपना, किसका, पोइट की माँ का बचपना, the period before the birth of the poet, ये उस समय का समय था जब पोइट का जन्म नहीं हुआ था। और दूसरा है her middle age, the period during the childhood of the poet, और her middle age, her middle age किसका मिडिल एज, लेखिका की माँ का मिडिल एज, जब जो है लेखिका छोटी बच्ची थी। और तीसरा होता है period after the death of the poet's mother, कौन सा समय, जब लेखिका की माँ की मृत्यु हो जाती है। तो तीन स्टेंजा में तीन चीज़ें के बारे में, तीन जो पहलुओं के बारे में बात की गई है। आई होप आपको सारे क्वेश्चन के आंसर समझ में आ गए हो। यदि आपको क्वेश्चन के आंसर अच्छे लगे हैं, समझ में आ गए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, ठीक है, और कमेंट भी जरूर कीजिएगा, इससे हम मोटिवेट होते हैं और ऐसे वीडियो बनाने के लिए हम अपने आप को प्रेरित करते हैं। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you very much for watching my video.